Hello guys, welcome back to my YouTube channel. और गाइस हम लोग सीख रहे थे यहाँ पे JavaScript Tutorial और हम लोगों ने अपने पिछले वीडियो में यहाँ पे होस्टिंग सीखा था कि कैसे आप एक सिंपल वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो। तो बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन था कि हम लोग ये चीज़ें गिटहब पे होस्ट कर सकते हैं, बट मेरा मकसद था सिखाने का कि भाई आप गिटहब पे तो फ्री में होस्ट कर सकते हो, तो मैं सिखाया हूँ पहले भी, बट अगर आप यहाँ पे होस्टिंग खरीद के सीखते हो तो आप PHP, WordPress और भी कई तरीके की वेबसाइट सेम तरीके से होस्ट कर सकते हो। तो आपको सी पैनल का एक थोड़ा सा आइडिया बताया था। चलिए अब बात कर लेते हैं कि इस वीडियो में हम लोग क्या सीखने वाले हैं। तो इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं मैथ ऑब्जेक्ट के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, अभी फिर से बता रहा हूँ, इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं मैथ ऑब्जेक्ट के बारे में। तो गाइस हम लोग मैथ ऑब्जेक्ट के बारे में सारी चीज़ सीखेंगे। जो इंपॉर्टेंट चीज़ है मैं आपको सिखाऊंगा कि बेसिकली मैथ ऑब्जेक्ट क्या होता है एंड मैथ ऑब्जेक्ट के अंदर कौन कौन से वो इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ हैं और मेथड्स हैं जिनका हम लोग यूज़ करेंगे। तो चलिए बिना किसी टाइम को वेस्ट हुए स्टार्ट करते हैं। तो पिछले वीडियो में हम लोगों ने सीखा था कि भाई डेट ऑब्जेक्ट क्या है। जब भी हम कोई डेट से रिलेटेड ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं तो हमें ज़रूरत पड़ती है डेट ऑब्जेक्ट। उसी तरह अगर हमें कोई भी मैथमेटिकल ऑपरेशन परफॉर्म करना है, दैट मीन्स मैथ्स से रिलेटेड ऑपरेशन परफॉर्म करना है, तो हमें यूज़ करना पड़ेगा यहाँ पे मैथ्स ऑब्जेक्ट या मैथ ऑब्जेक्ट। मैथ ऑब्जेक्ट याद याद रखिएगा कि यहाँ मैथ्स नहीं है, ये मैथ ऑब्जेक्ट है, ठीक है। And simple, it is not a object, it is object, ठीक है। तो हमें यूज करना पड़ेगा मैथ ऑब्जेक्ट किसके लिए, फॉर मैथमेटिकल ऑपरेशंस या मैथ्स से रिलेटेड जितने भी ऑपरेशन है। तो मैं लिखना भी चाहूँगा कि अगर आप मैथ्स से रिलेटेड कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म करते हो, रिलेटेड ऑपरेशंस परफॉर्म करते हो, तो हमें कहीं ना कहीं यूज़ करना पड़ेगा किसका, मैथ्स ऑब्जेक्ट का। मैथ्स ऑब्जेक्ट का यूज़ करना पड़ेगा। ये चीज़ आप याद रखिएगा। अब वो कौन कौन से ऑपरेशंस होंगे, मैं कुछ ऑपरेशंस बताता हूँ। जैसे सपोज आपको निकालना अपने प्रोग्राम में, क्योंकि यार हर जगह मैथ्स यूज होती है, ये चीज़ याद रखना। मतलब maths is one of the most important मतलब टॉपिक जो आपको आना ही चाहिए। और कभी भी आप कोई प्रोग्राम बनाते हो तो मैथमेटिकल ऑपरेशंस ही तो परफॉर्म करते हो भाई। चाहे आप कोई मैनेज लाइब्रेरी मैनेजमेंट का सॉफ्टवेयर बना रहे हो, चाहे आप कोई वेबसाइट बना रहे हो, तो उसमें भी बल आप अगर काम करते हो तो 90% मैथ्स इन्वॉल्व ही होती है। अब कुछ चीज़ें एब्स्ट्रैक्शन लेवल पे की जाती हैं, दैट मीन्स आपको पता नहीं चलता है, बट मैथ्स ही चलती हैं। तो सपोज आप एक सॉफ्टवेयर बना रहे हो जिसमें आपको कैलकुलेट कर, कर, करना पड़ेगा साइन थीटा या साइन एक्स, तो आप अपने मन से तो कैलकुलेट नहीं कर पाओगे या कोई लॉजिक लगा के तो कैलकुलेट नहीं कर पाओगे, तो आपको यहाँ पे हेल्प कर देगा भाई हमारा ये मैथ्स ऑब्जेक्ट। मैथ्स ऑब्जेक्ट के पास फंक्शन मिल जाएगा साइन, और आप एक्स की वैल्यू यहाँ पुट करोगे, अपने आप से रिजल्ट मिल जाएगा। इसी तरह आप कॉस की वैल्यू निकालना हो तो वो भी निकाल सकते हो। आप हा, आप बहुत सारे तरीके की वैल्यू निकाल सकते हो, जैसे हम लोग साइन इनवर्स, कॉस इनवर्स ऐसे करके इनवर्स भी निकाल सकते हो। इसी तरह इसी तरह बहुत सारे काम कर सकते हो। जैसे मान लो आपको किसी वैल्यू को एब्सोल्यूट वैल्यू चाहिए तो इसके पास एब्सोल्यूट फंक्शन एबीएस फंक्शन है। या अगर आपको कोई रैंडम नंबर चाहिए तो ये रैंडम फंक्शन प्रोवाइड करता है, मेथड प्रोवाइड करता है, जिससे हम लोग रैंडम नंबर को भी जनरेट कर सकते हैं। या सपोज आपको राउंड ऑफ करना है तो आपके पास सील फंक्शन एंड साथ ही साथ आपके पास फ्लोर फंक्शन मिल जाता है राउंड ऑफ करने के लिए, ठीक है। मिनिमम मैक्सिमम के लिए आपको फंक्शन मिल जाता है कि अगर आपके पास कोई नंबर या एरे है, दो नंबर या एरे है या कई सारे सेट ऑफ नंबर्स है तो उसमें से मिनिमम और मैक्सिमम नंबर कैसे आप निकाल सकते हो। पावर के लिए आपको फंक्शन मिल जाता है, जैसे आपको एक्स पावर वाई निकालना है, ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे एक्स पावर वाई निकालना है तो आप यहाँ पे पावर फंक्शन की हेल्प से इसको निकाल सकते हो। स्क्वायर रूट के लिए फंक्शन मिल जाता है। एंड इसी तरह आपको जितने भी इंपॉर्टेंट मैथमेटिकल ऑपरेशन है, जितने भी आपके पास इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मैथमेटिकल ऑपरेशंस हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट मैथ मैथमेटिकल ऑपरेशंस हैं ऑपरेशंस हैं, ठीक है, मोस्टली उनके लिए सारे मेथड्स अवेलेबल हैं। किसके पास मेथड्स अवेलेबल हैं? मैथ के पास। तो याद रखिएगा जब भी आप कोई मैथ से रिलेटेड काम कर रहे हो तो आपको मैथ ऑब्जेक्ट के बारे में पता होना चाहिए और इन फंक्शन को यूज़ करना पता होना चाहिए। एंड फंक्शन के साथ साथ यहाँ पे कुछ प्रॉपर्टीज़ के अंदर, इसके अंदर हैं, जैसे ये तो सारे मेथड्स हैं इधर मैंने बताया। अब इधर देखो, जैसे आपको पाई की, आप कोई काम करो, जैसे मान लो आपको एरिया ऑफ सर्कल निकालना है तो आपको पता है कि area of circle pi and R का स्क्वायर होता है, बट आपको पाई की वैल्यू नहीं याद है। तो उस समय मोस्टली आप मैथ्स पढ़ते हो तो आपको याद तो होता है कि three point one four one five nine होता है, बट अगर आप नहीं याद रख पा रहे हो तो मैथ के पास पाई नाम का एक वेरिएबल है, आप डायरेक्ट इसको यूज कर सकते हो जो कि आपको वैल्यू प्रोवाइड कर देगा। इसी तरह log, log two base ten, log की सारी वैल्यूज, इसी तरह मतलब एन नंबर ऑफ वैल्यूज इसके पास हैं। तो अभी मैं आपको देखना भी बता दूंगा कि कैसे आप देख सकते हो। ये सारी वैल्यूज रख दी गई हैं, आपको सिर्फ इनको यूज करना है वेरिएबल के फॉर्म में, एंड कॉल कैसे करना है बस यही चीज़ आपको सीखनी है। तो जब भी आपको जरूरत पड़ेगी उस हिसाब से वो फंक्शन एंड उस वेरिएबल को आप सिंपली यूज कर लोगे। बस आपको दिमाग में रखना है कि भाई हमारे पास एक मैथ्स नाम का ऑब्जेक्ट है जो हमारा बहुत सारा मैथमेटिकल काम करेगा। अब चलते थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि इन फंक्शंस और इन मेथड्स को यूज कैसे करेंगे। तो ये डेट ऑब्जेक्ट की तरह नहीं है। डेट ऑब्जेक्ट में हम लोग क्या करते थे, डायरेक्ट कंस्ट्रक्टर का यूज करके ऑब्जेक्ट को क्रिएट करते थे, देन यूज करते थे। कंस्ट्रक्टर को यूज करके ऑब्जेक्ट क्रिएट करते थे, ये चीज याद रखिएगा। किसको? कंस्ट्रक्टर को यूज करके, ठीक है, कंस्ट्रक्टर को यूज करके, ठीक है। अब मैं बताता हूँ कंस्ट्रक्टर का मतलब क्या था। ये हमारा डेट था। अब इसका जब भी मुझे यूज करना है तो हमें क्या करना पड़ता है, सबसे पहले न्यू एंड डेट, ठीक है, न्यू डेट यूज करके ऑब्जेक्ट बनाते थे। देन हम लोग क्या करते थे, इसको एक वेरिएबल में रख देते थे एंड देन इस डी का यूज करते थे। दैट मीन्स कंस्ट्रक्टर की हेल्प से हम पहले ऑब्जेक्ट बनाते थे, देन उसका यूज करते थे। बट मैथ ऑब्जेक्ट में ऐसा नहीं है। मैथ ऑब्जेक्ट का मैथ के पास कंस्ट्रक्टर कह सकते नहीं है, या आपको यूज नहीं करना मैथ ऑब्जेक्ट, आपको ऐसा नहीं करना है, ठीक है, आपको यहाँ पे ऐसा नहीं करना है, ये मैं बता रहा हूँ आपको, ऐसे न्यू मैथ्स या न्यू मैथ नहीं लिखना है, ठीक है। न्यू मैथ आपको नहीं लिखना है बिकॉज कंस्ट्रक्टर यहाँ पे कॉल नहीं होता है, ये इसको यूज़ करने का ये तरीका नहीं, इसलिए मैंने इसको रेड पेन से लिखा, ठीक है। आपको क्या करना, सारे मेथड अगर आपको याद हो तो जावा में स्टैटिक की तरह यूज़ करने, सारे मेथड स्टैटिक की तरह यूज़ करने। दैट मीन सबसे पहले आपको ऑब्जेक्ट मैथ लिखना है। सपोज आपको यहाँ पे आपको यहाँ पे कॉल करना है फ्लोर फंक्शन, तो आपको सबसे पहले मैथ लिखना है and then dot and then floor लिख देना है, दैट्स इट. आपको सबसे पहले मैथ्स का ऑब्जेक्ट देन फंक्शन का नाम, एंड देन आपको अगर कोई आपके पास पैरेंथेसिस में पैरामीटर है तो पास कर दीजिए, अदरवाइज ब्लैंक छोड़ दीजिए। ये सिंपल सा यूज़ करने का तरीका है। एक दो फंक्शन मैं और यूज़ करके दिखाता हूँ। सपोज आपको एबीएस फंक्शन यूज़ करना है, then you have to write math dot A B S, simple. अगर आपको पाई यूज़ करना है then you have to use math dot pi, ठीक है। तो अब चलते हैं और अपने कोड एडिटर पे, कोड एडिटर पे इन सारे फंक्शंस को यूज़ करके देखते हैं। यूज़ करना आ गया, सिंपल सा स्टैटिक की तरह यूज़ करना है, जैसे हम लोग जावा में स्टैटिक मेथड्स, स्टैटिक वेरिएबल्स को कॉल करते थे, class name dot then variable या मेथड नेम, उसी तरह हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे math, math object name then variable name and method name. New इसकी तरह यूज़ नहीं करना आपको, क्योंकि यहाँ पे कंस्ट्रक्टर कह सकते नहीं है इसके पास, अगर है भी तो प्राइवेट है तो उसको आप कॉल नहीं कर सकते, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। अब चलते हुए देखते हैं कि सपोज आपको एरिया ऑफ सर्कल निकालना है तो हम लोग कैसे करेंगे, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे आ जाते हैं वीएस कोड में, एंड यहाँ पे हमारे पास यहाँ पे फाइल बनी हुई है, आप देख सकते हो यहाँ पे index dot H T M L, and ये थर्टी एट वीडियो है तो thirty eight underscore index dot H T M L है, ठीक है। बस मैं सारे फाइल्स को पुश करने वाला हूँ अपने गिटहब पे या अपनी वेबसाइट पे। तो अभी तक आप इसको फॉलो कर रहे हो तो आपको सारा पूरा एक ही वीडियो में, एक ही फाइल में, जिप फाइल में आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो अब हम लोग चलते हैं, यहाँ बना लेते हैं HTML, ठीक है, HTML बना लेंगे, एंड दिस फॉर एक्सप्लेनिंग, या लिख देते हैं math object, math object operations, ठीक है। एंड यहाँ पे आ जाते हैं हम लोग, एंड यहाँ पे एच वन लगा के लिख देते हैं मैथ ऑब्जेक्ट ऑपरेशंस, ठीक है। एंड सिंपल हम लोग JavaScript लिखनी है तो हम लोग यहाँ पे स्क्रिप्ट टैग ला के अपना कोड लिख देंगे, यहाँ पे अपनी JavaScript आ जाएगी। परफेक्ट। थोड़ा सा इसका फॉन्ट बड़ा कर लेते हैं, इसको हम लोग इधर हटा देते हैं, एंड अभी हम लोग इसको ओपन कर लेंगे अपने टैब में, ठीक है, अपने ब्राउजर में। तो यहाँ पे आते हैं एंड सिंपल हमें यहाँ पे मैथ्स से रिलेटेड, मैथ्स से रिलेटेड ऑपरेशंस परफॉर्म करने हैं, तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं। आपके पास कौन सी क्लास है भाई? आपके पास मैथ नाम की क्लास नहीं, ऑब्जेक्ट कह सकते हैं, बट अभी आपको क्लास के बारे में समझाया नहीं तो आप यहाँ पे क्लास में बोलूंगा तो आप समझ नहीं पाओगे, ठीक है। बट कुछ समथिंग लाइक क्लास ही है, ठीक है, जिसके पास मेथड्स हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, सिंपल आप देखते जाइए। सपोज आपको यहाँ पे एरिया ऑफ सर्कल निकालना है, पहला हमारा काम आ गया एरिया ऑफ सर्कल, क्योंकि अभी हम लोगों ने वही यहाँ पे चीज़ समझा था, ये वाला अगर आप देख पाए यूज केस, तो हम लोग यहाँ पे आएंगे, एरिया ऑफ सर्कल निकालना है, एरिया ऑफ सर्कल निकालना है। तो मैं यहाँ पे एक फंक्शन बनाऊंगा एरिया ऑफ सर्कल। कैसे बनाते थे, function and area underscore of underscore circle, ठीक है, सर्कल। एंड मैं यहाँ पे वेरिएबल में आर दे दे रहा हूँ, that means you have to provide r, आपको रेडियस प्रोवाइड करना है। जब भी आपको एरिया ऑफ सर्कल कॉल करना है तो आपको रेडियस प्रोवाइड करना है। एंड देन हम लोग यहाँ रिटर्न करेंगे, ध्यान से देखिए, pi r, pi r square, pi r square, ये चीज़ याद रखिएगा, पाई आर स्क्वायर. तो अब पाई की वैल्यू आपको याद है तो आप लिख दीजिए, अगर आपको पाई, पाई की वैल्यू नहीं याद है तो आपके पास मैथ नाम का फंक्शन है, तो हम लोग पहले यहाँ कैलकुलेट कर लेते हैं, ठीक है। हम लोग यूज़ करेंगे मैथ डॉट, अब जैसे डॉट लगाओगे तो आप देखोगे यहाँ पे पाई नाम का एक वेरिएबल है, मैथ का एम कैपिटल है, dot pi, P I capital है। जैसे आपने P I math dot pi use कर लिया, दैट मीन्स आपने पाई की वैल्यू यूज़ कर ली है। अगर आप चाहो तो यहाँ पे प्रिंट भी कर सकते हो, console dot log math dot pi, ठीक है, परफेक्ट है। अब आपको क्या करना है, इनटू करना है इसमें, तो हम कहेंगे इनटू, एंड आपको क्या करना है, r into r, that means radius को दो बार आर करना है, आर इंटू आर, तो आपका मैथमेटिकल ऑपरेशन परफॉर्म हो जाएगा। और हम लोग इसको एक वेरिएबल में रख लेते हैं एरिया, ठीक है, एंड हमारा यहाँ पे एरिया आ जाएगा। And then this area we have to return from inside the function, तो हम लोग यहाँ पे एरिया को रिटर्न कर देंगे, इतना सिंपल है। तो आप देखोगे एरिया कैलकुलेट होगी और एरिया यहाँ पे आ जाएगी हमारी, रिटर्न कर देगा फंक्शन। अब हमें इसे कॉल करना होगा, तो after creating the function, after end of the function, जब फंक्शन हमारा एंड होगा उसके नीचे यहाँ पे हम लोग कॉल करने वाले हैं एरिया। तो अब लिखेंगे console dot log, console dot log और लगाएंगे बैक टिक, लगाएंगे अपना बैक टिक एंड लिखेंगे, बंद भी कर देंगे एंड लिखेंगे area of circle with radius 5, ठीक है, इस एंड हम अपना फंक्शन कॉल कर लेंगे। कैसे फंक्शन कॉल करना है, simple area of circle and आप 5 को यहाँ सिंपली पास कर दिए, दैट्स इट. तो आपको एरिया एरिया ऑफ सर्कल मिल जाएगा। ये फंक्शन क्या करेगा, 5 को यहाँ पे आर ले लेगा 5 and then math dot pi को प्रिंट करेगा, then pi into five into five करके ये चीज़ यहाँ से रिटर्न कर देगा और ये चीज़ यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग क्या कर देगा, प्रिंट कर देगा। अब चलते हैं इसको ओपन करते हैं, देखते हैं कि भैया सबको सही आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो मैंने सिंपली यहाँ पे ओपन कर दिया एंड आप देखोगे तो यहाँ पे राइट क्लिक कर कर कंसोल ओपन करते हैं अपना। सो आप देखोगे आपके पास यहाँ आंसर आ चुका है। तो मैं इसको हल्का सा बॉटम में ओपन करता हूँ, हूँ यहाँ पे कुछ एंड थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ। तो आप देखोगे यहाँ पे 3.141592653, इतना तो आपको याद भी नहीं रहता। एंड एरिया ऑफ सर्किल जो आई वो इतना आया, आप देखोगे five into five twenty five and twenty five into three point one four करके इतना ही आएगा। अगर आप चाहो तो यहाँ भी कर सकते हो, math dot pi, math dot pi cross check करने के लिए 3 पॉइंट एकदम परफेक्ट लग रहा होगा। Math dot pi pi into five into five, आप देखोगे परफेक्टली हमारा फंक्शन कॉल कर रहा है। तो आई थिंक आप समझ गए होंगे इसी तरह आपको काम करना होता है मैथ ऑब्जेक्ट के साथ। अब आर को दो बार कर रहे हो, इसका मतलब आप स्क्वायर निकाल रहे हो, पाई आर स्क्वायर, तो आप यहाँ मैथ डॉट पॉ भी यूज़ कर सकते थे। देखिए आप यहाँ यूज़ कर सकते हो math dot pow function and you have to provide base and power. तो बेस बेसिकली आर करना है एंड are को दो बार मल्टीप्लाई करना है, तो हम यहाँ पे टू लिख देंगे, तभी आपका रिजल्ट सेम आ जाएगा। अगर आप देखोगे यहाँ पे तो आपका result you will get the same result. आप देख सकते हो यहाँ पे seventy eight point five three nine eight ऐसे करके, ठीक है। तो आप मैथ्स के दो फंक्शन यूज कर सकते, एक, एक यहाँ पे वेरिएबल यूज कर, कर चुके हो प्रॉपर्टी, एंड दूसरा फंक्शन है। प्रॉपर्टी और फंक्शन कैसे याद रखते हैं मैंने आपको, तब मैं आपको पहले से बता चुका हूँ। अगर यहाँ पे पैरेंथेसिस नहीं है तो एक प्रॉपर्टी है और पैरेंथेसिस है देखो तो एक फंक्शन है। फंक्शन के पास हमेशा पैरेंथेसिस होता ही होता है, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। So property means no parenthesis, जैसे एरे का लेंथ है, and function means you have to provide a variable और पैरामीटर इफ एनी, अगर है, अदरवाइज आपको ब्लैंक पैरेंथेसिस यूज करना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैथ का ऑब्जेक्ट नहीं बनाना, जितने भी फंक्शंस और जितने भी मेथड या जितने भी वेरिएबल उनको डायरेक्ट यूज करना है मैथ डॉट करके, ये चीज याद रखिएगा। क्या यूज करना, मैथ डॉट करके। अब चलिए और भी ऑपरेशंस परफॉर्म करते हैं। सपोज आपके पास एक वेरिएबल है, सपोज आपके पास यहाँ एक वेरिएबल है, नेगेटिव वेरिएबल, लेट वेर या लेट ए, और ए में रखा हुआ है माइनस ट्वेंटी थ्री ऐसे करके, एंड आप चाहते हो कि इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू है, value means a value without sign, ठीक है, पॉजिटिव हो जाए, मतलब बिना साइन के वैल्यू आए। तो आप क्या कर सकते हो, आप यहाँ पे math dot A B S function use कर सकते हो, कंसोल डॉट लॉग, और आप math dot A B S function use करके और अपना यहाँ पे ए पास कर सकते हो, तो ये एब्सोल्यूट वैल्यू रिटर्न कर देगा, that means a number without sign, a number without sign. तो इस तरीके से आप एब्सोल्यूट वैल्यू प्रिंट कर सकते हो। अब इंपॉर्टेंट बात आती है कैसे आप रैंडम नंबर जनरेट करते हो। Random, random number, random number, ध्यान से देखिएगा, रैंडम रैंडम नंबर जनरेट करने के लिए आपके पास एक रैंडम फंक्शन है, रैंडम फंक्शन है which is used to generate a floating point random number in the range from 0 inclusive up to up, up to 1 but not including that. That means जो रैंडम फंक्शन है वो 0 से लेके 1 के बीच में एक नंबर देगा, 0 इंक्लूडेड है, 1 इंक्लूडेड नहीं है। ये चीज़ याद रखिएगा। मैं आपको कॉल करके दिखाता हूँ, देन आप समझ पाओगे, ठीक है। तो सपोज आपके पास यहाँ पे, अ, एक वेरिएबल है जिसमें रैंडम नंबर आएगा, ठीक है, आर ए एन, एंड हम यूज करेंगे मैथ डॉट रैंडम, रैंडम, ये हमें एक रैंडम एक रैंडम वेरिएबल रिटर्न, एक रैंडम वैल्यू रिटर्न करेगा, रैंडम फंक्शन, और जो वैल्यू रिटर्न होके आएगी वो आर ए एन में आ जाएगी। तो मैं उसी को प्रिंट करने वाला हूँ console dot log R A N. आप देखोगे, देखो 0.4487, अगर मैं दोबारा रिफ्रेश करता हूँ तो आप देखो ना 0.78, 0.244, 0.90, 0.979, 0.766, ठीक है। तो ये हर बार एक रैंडम नंबर जनरेट कर रहा है बत्तीसवें लाइन से, दैट मीन्स यहीं से आपको एक हर बार एक रैंडम नंबर प्रिंट हो रहा है।
ठीक है। तो अगर मान लो आपसे कोई कहता है कोई दो डिजिट का नंबर बनाइए, तो आप सिंपली क्या करिए कि इस नंबर को आप सिंपली हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो आप देखोगे जो नंबर जनरेट हुआ देखिए नाइन्टी वन आ गया। अब ना इसके बाद हमें पॉइंट की वैल्यू यहाँ से हटानी होगी, तो अभी मैं बता दूंगा कैसे आपको हटाना है, ठीक है। सो आप दो डिजिट का नंबर जनरेट कर सकते हो पॉइंट की वैल्यू यहाँ से हटा के, और अगर आप वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करते हो तो आपका तीन डिजिट का नंबर जनरेट हो जाएगा, आप देखोगे ध्यान से, ठीक है। सो आई थिंक आप समझ गए होंगे। तो इस तरीके से हम कर इस तरीके से काम कर सकते हैं हम लोग अपने अपने रैंडम फंक्शन के साथ। तो गाइज अगर आपको यहाँ पे पॉइंट की वैल्यूज हटानी है, जैसे मान लो आप थ्री डिजिट का नंबर यहाँ पे जनरेट कर रहे हो और आपको पॉइंट की वैल्यू नहीं चाहिए, तो मैथ के पास ही, क्योंकि ये भी एक मैथमेटिकल ऑपरेशन है, तो आपको क्या करना है, सपोज रिमूव करना है या डिस्कार्ड करना है, डिस्कार्ड करना है, डिस्कार्ड करना है, डिस्कार्ड करना है, डिस्कार्ड करना है और डेसिमल, या स्ट्रिप करना है डेसिमल वैल्यूज़ को, डेसिमल के बाद की सारी वैल्यूज़। तो आपको क्या करना है, सिंपली एक फंक्शन है ट्रंक, ट्रंक करके उसको यूज़ करना है। कैसे करना है आप ध्यान से देखिए। आप क्या करिए, सबसे पहले जो नंबर जनरेट हो रहा है उसको आप सिंपली एक वेरिएबल में रख लीजिए। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे थ्री डिजिट नंबर था ये, थ्री डिजिट रैंडम, तो मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ, आज पहली बार मैं यूज़ कर रहा हूँ अंडरस्कोर थ्री डिजिट रैंडम नंबर। तो मीनिंगफुल हमेशा नाम सोच के रखिए आप, ठीक है। तो यहाँ तीन डिजिट का रैंडम नंबर आ जाएगा, थ्री डिजिट रैंडम नंबर। तो हम लोग इसको प्रिंट भी कर देंगे, ठीक है। हम लोग क्या करते हैं, थ्री डिजिट रैंडम नंबर जो रैंडम प्रिंट करेंगे, एंड then हम लोग इसमें से जो डेसिमल नंबर है उसको हटाएंगे। तो उसको हटाने के लिए हमारे पास ट्रंक नाम का एक फंक्शन है, उसको यूज़ करेंगे। तो हम लोग यहाँ लिखेंगे कंसोल डॉट लॉग एंड हम लोग सिंपली आएंगे एंड मैथ डॉट ट्रंक, देखो फंक्शन है, एंड हम लोग यहाँ पे थ्री डिजिट का नंबर पास कर देंगे, दैट्स इट. एंड अगर हम लोग वहाँ आएंगे तो आप देखोगे डेसिमल के बाद सारी डिजिट हट गई, तीन डिजिट का बढ़िया सा नंबर बन गया। अगर आपको दो डिजिट का बनाना है तो आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो आप देखो हर बार जितनी बार रिफ्रेश करोगे आपके पास एक नया हंड्रेड डिजिट का नंबर जनरेट होगा। जीरो आ सकता है बट वन नहीं आ सकता क्योंकि वन एक्सक्लूडेड है, चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। तो जितनी बार आपका प्रोग्राम चलेगा हर बार एक नया रैंडम नंबर जनरेट होगा। अगर आपको चार डिजिट करना है तो आप टेन थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दीजिए, you will get four digit random number, ठीक है। तो बेसिकली मैं थ्री डिजिट नंबर ही जनरेट करूंगा क्योंकि हमारा वेरिएबल थ्री डिजिट का है। तो इस तरीके से रैंडम फंक्शन यूज़ कर सकते हो, ट्रंक फंक्शन यूज़ कर सकते हो अपने पॉइंट के बाद की वैल्यूज़ को या डेसिमल के बाद की सारी वैल्यूज़ को हटाने के लिए। तो और भी तरीके हैं काम करने के, और भी तरीके हैं, जैसे टू फिक्स्ड वगैरह कर सकते हो, ठीक है। टू फिक्स फंक्शन भी यूज़ कर सकते हो या पार्सेंट वगैरह भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। सो बहुत सारे तरीके हैं, बट ये सिंपल सा तरीका मैथ मैथ ऑब्जेक्ट का सिंपल सा तरीका था यूज़ करने का। तो रैंडम नंबर जनरेट करना आ गया। इसी तरह आप यहाँ पे रैंडम नंबर गेसिंग नंबर भी बना सकते हो, ठीक है।
सपोज नेक्स्ट वीडियो हम लोग एक ऐसा छोटा सा गेम बनाएंगे, ठीक है। अभी हम लोग फंक्शन समझ लेते हैं। तो अगर आपको सपोज स्क्वायर रूट निकालना है किसी नंबर का, तो आपके पास स्क्वायर रूट निकालना है, स्क्वायर रूट निकालना है तो आपके पास एस क्यू आर टी नाम का फंक्शन मिल जाएगा। मैं आपको दिखाता हूँ कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पे math dot S Q R T और यहाँ चार पास कर दोगे तो ये स्क्वायर नहीं, ये स्क्वायर रूट निकाल देगा, दैट मीन्स टू इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये देखिए इसका आंसर टू आ जाएगा। तो इस तरीके से बहुत सारे इसके पास इंपॉर्टेंट फंक्शन है। राउंडिंग नंबर के लिए आपके पास सील है, फ्लोर है, तो दोनों ये दोनों फंक्शन को भी मैं डेमोन्स्ट्रेट कर देता हूँ। सील फंक्शन, ठीक है। सील क्या करता है, सील इज बेसिकली आ, आपका ऊपर होता है, छत होती है, दैट मीन्स ये, ये जो राउंड ऑफ करेगा, ये राउंड ऑफ करेगा number up to the next highest integer. That means अगर 3.5 है तो ये 4 कर देगा, 3.5 है तो ये 4 कर देगा, चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ console dot log and math dot math dot ceil and मैं यहाँ पे 3.5 यूज़ करता हूँ तो आप देखोगे आपका आंसर जो आएगा वो 4 आएगा, ठीक है। मतलब हाईएस्ट इंटीजर, आई थिंक समझ पा रहे होगे। दैट मीन्स अगर 3.2 भी है तब भी ये हाईएस्ट इंटीजर में राउंड ऑफ करेगा 4, ठीक है। एंड लोएस्ट इंटीजर में अगर आपको करना है तो आपका फ्लोर है, ठीक है, फ्लोर आपके लोएस्ट इंटीजर में करेगा। तो अगर मैं कंसोल डॉट लॉग करता हूँ मैथ डॉट फ्लोर तो यही 3.2 को ये 3 बना देगा, 3.2 को ये 3 बना देगा। आई थिंक समझ पा रहे हो कि मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। बट एक इंटरव्यू का क्वेश्चन है, सपोज आपके पास, आप पहले बिना आउटपुट देख के कमेंट करके मुझे बताइएगा आंसर, देन मैं आउटपुट दिखाऊंगा। सपोज आप यहाँ पे सील यूज कर रहे हो और यहाँ आपने पास कर दिया माइनस थ्री पॉइंट टू, देन आपका आंसर क्या होगा? हाईएस्ट इंटीजर की बात कर रहा हूँ, हाईएस्ट मतलब इसमें 3.2 का बड़ा वाला नंबर क्या है, ठीक है। तो आप देखोगे तो यहाँ 3 है, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है, क्योंकि आप उल्टा आ रहे हो तो उल्टे में माइनस टू ज़्यादा है, बड़ा होता है माइनस थ्री से, तो 3 हो जाएगा, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ पे 4 नहीं हो जाएगा। तो आई थिंक अगर आपको थोड़ा बहुत मैथ्स आती है तो आप समझ गए हो। इस तरह राउंड फंक्शन है राउंड ऑफ करने के लिए, ठीक है। Round function methods round the number to the nearest integer such as, तो अगर जैसे आप चाहते हो कि भैया 3.6 है तो 4 हो जाए, 3.2 है तो 2 हो जाए, तो आपका जो राउंड फंक्शन है वो यही करेगा, 3.5 को 4 कर देगा एंड 7.25 को ये 7 कर देगा एंड 4.49 को ये 4 कर देगा। तो वो अपने हिसाब से आ, मतलब नियरेस्ट इंटीजर पे राउंड ऑफ कर देता है, ठीक है। अगर मिनिमम मैक्सिमम निकालना है किसी कितने नंबर में से, मिनिमम मैक्सिमम पे काम करना है, मिनिमम एंड मैक्सिमम पे, तो आपके पास दो फंक्शन और हैं। मिनिमम एंड मैक्सिमम को मैं आपको डेमोन्स्ट्रेट कर देता हूँ यहाँ पे, मिन एंड मिन या मैथ डॉट मिन यूज़ करेंगे, भाई मैं ही गलत कर दे रहा था, ठीक है। यहाँ पे सपोज आपके पास नंबर है यहाँ पे thirty comma thirty six comma two comma four ऐसा करके बहुत सारे नंबर है, तो आपको यहाँ पे मिनिमम मिल जाएगा जो नंबर होगा। आप देखो two is a minimum of these numbers, so you will get two output here, ठीक है। इस तरीके से आपका पास मैक्सिमम है तो आप मैक्सिमम निकाल सकते हो, ठीक है। मिनिमम मैक्सिमम बहुत ही इंपॉर्टेंट मेथड है, आपको यहाँ पे लॉजिक्स वगैरह नहीं लगाना पड़ेगा डायरेक्ट। आप यहाँ पे नंबर वगैरह भी पास कर सकते हो, कोई इशू नहीं है, ठीक है। मतलब आप काफ़ी चीज़ें कर सकते हो बहुत सारा, ठीक है।
पावर के लिए मैंने आपको बता ही दिया ऊपर कि आपके पास पावर एक फंक्शन है जो हम यूज़ करेंगे पावर के लिए, ठीक है। इसी तरह अगर आपको कोई ट्रिग्नोमेट्री ऑपरेशंस परफॉर्म करना है तो भी आप कर सकते हो। मैंने बताया ना, मैंने आपसे बताया कि आप यहाँ पे साइन कॉस यूज़ कर सकते हो, टैन यूज़ कर सकते हो, तमाम चीज़ें तरीके हैं। जैसे आप यहाँ पे आते हो एंड अगर आपको साइन की वैल्यू निकालनी है, सो यू हैव टू, जैसे साइन थर्टी निकालना है तो साइन थर्टी लॉग कर लेते हैं एंड यहाँ पे आप math dot math dot sine and sine में math dot sine and sine में आप सिंपली थर्टी पास कर दो एंड आपको वैल्यू मिल जाएगी। अब यहाँ पे माइनस नाइन एट मिल रही है, तो अगर मैं साइन थर्टी की वैल्यू देखूँ, साइन थर्टी, सो आप देखोगे साइन थर्टी, ठीक है, साइन थर्टी वैल्यू तो आपको पॉइंट फाइव वैल्यू मिलेगी, बट यहाँ पे ये दे रहा है, यहाँ पे ये दे रहा है वैल्यू, आपको, आपको वैल्यू दे रहा है पॉइंट नाइन साइन थर्टी। अब इसमें ये, ये आपको देखना पड़ेगा कि यहाँ पे जो आप पास कर रहे हो, साइन हमेशा रेडियन की वैल्यू लेता है, साइन, साइन हमेशा ये चीज़ याद रखिएगा यहाँ पे रेडियन की वैल्यू लेता है। सो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको इस थर्टी को रेडियन में कन्वर्ट करना पड़ेगा, क्योंकि हमने यहाँ पे खुद ऐसा समझा है कि मैं निकाल रहा हूँ साइन थर्टी जो कि डिग्री में था, बट साइन थर्टी अगर निकालना है तो थर्टी को पहले रेडियन में कन्वर्ट करना पड़ेगा। थर्टी को किस में कन्वर्ट करना पड़ेगा, रेडियन में कन्वर्ट करना पड़ेगा। चीज़ याद रखिए, रेडियन में साइन थर्टी को कैसे कन्वर्ट करेंगे, ये चीज़ आई थिंक आप सब, आप लोग को आता होगा, अगर नहीं आता है तो पाई बाई वन, वन एट्टी से डिवाइड करना होता है बेसिकली करने के लिए, ठीक है। तो अगर मुझे एक्चुअल साइन थर्टी की वैल्यू चाहिए तो हम इस थर्टी को पाई बाई वन एट्टी से डिवाइड कर देंगे। तो करते हैं, पाई की वैल्यू मुझे पता ही है, यहाँ से मिल जाएगी, and divide by one eighty and there अगर हम आके देखते हैं तो आप देखोगे point four nine nine, that means सब कुछ परफेक्ट आ रहा है। और अगर आपको एकदम परफेक्ट आंसर चाहिए तो इसको आप राउंड ऑफ कर दो। तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, ये सब कुछ मैथ डॉट राउंड के अंदर पेस्ट कर देंगे और आप देखोगे यहाँ पे, ठीक है। तो इसने क्या कर दिया भाई, इसने तो पूरा का पूरा इंटीजर ही राउंड ऑफ कर दिया। तो हम लोग क्या करते हैं, अभी तो फिलहाल राउंड ऑफ हटा देते हैं, फिर इसके बाद हम लोग कोई देखते हैं, ठीक है। तो आई थिंक समझ में आ गया होगा। यहाँ पे point four nine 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 इसको अगर राउंड ऑफ करते हैं दो डेसिमल प्लेसेस तक तो ये पॉइंट फोर मतलब दो डिजिट तक का, यहाँ तक का डेसिमल के बाद दो डिजिट तक का, तो ये point five, point five four five आएगा। और अगर एक डिजिट तक का करते हैं तो ये पॉइंट फाइव आ जाएगा। दैट मीन्स हमारा यहाँ पे आउटपुट सही आ जाएगा, कोई इशू नहीं है। तो इसी तरह आप टैन भी यूज़ कर सकते हो, बट आपको याद ये रखना है कि जितने भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस है इसमें, साइन कॉस, जितने भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है इसमें, इस, इस, इसमें साइन हो गया आपका, उसी तरह आपका कॉस हो गया, ठीक है, ये सारे फंक्शंस वर्क करते हैं, वर्क करते हैं इन रेडियन, रेडियन, ये चीज़ याद रखिएगा। तो आप कोई भी, आप अगर डिग्री सोच रहे हो, जैसे आप साइन थर्टी सोच रहे हो तो थर्टी को पहले रेडियन में कन्वर्ट कर दीजिएगा, पाई बाई वन एट्टी से डिवाइड कर दीजिएगा। इसी तरह साइन नाइन्टी निकाल रहे हो तो आपको नाइन्टी हम लोग डिग्री सोच रहे हैं, बट इसको चाहिए रेडियन, सो हमें इसको रेडियन में कन्वर्ट करने के लिए पाई बाई वन एट्टी से डिवाइड करना पड़ेगा। तो इस तरीके से आप काम कर सकते हो मैथ मैथ ऑब्जेक्ट के साथ। अब आपको क्या कर, करके मैं दिखा रहा हूँ, जैसे आपको पता नहीं कितने फ़ंक्शन है तो आप यहाँ पे पहले तो गूगल कर सकते हो, उसके बाद अगर आप पूरा पूरा मैथ ऑब्जेक्ट प्रिंट करके देख सकते हो कि भैया इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं। तो अगर मैंने मैथ ऑब्जेक्ट प्रिंट किया तो आप देखोगे यहाँ पे पूरा पूरा मैथ ऑब्जेक्ट प्रिंट हो गया। तो इसमें देखो ई की वैल्यू दी गई है, एल एन टू की वैल्यू, लॉग टू ई की वैल्यू, लॉग टेन ई, पाई, बहुत सारी वैल्यूज दी गई हैं, फंक्शंस भी दिए गए हैं, absolute function, a cos A cos H, इसी तरह cube root C B R T, cube root निकालना सी बी आर टी निकाल सकते हो, साइन, एक्सपोनेंट, बहुत तमाम तरह के फंक्शन जिसको आप यूज़ करोगे कब, जब आपको ज़रूरत पड़ेगी। अभी मैंने कुछ फंक्शंस यहाँ पे ऑपरेशन परफॉर्म करके बता दिया। नेक्स्ट वीडियो में एक हम लोग ऐसा प्रोजेक्ट बनाएंगे नंबर गेसिंग का। आई थिंक समझ गए आपको मैथ मॉड्यूल अब आई थिंक समझ में आ गया होगा कैसे काम करते हैं, सारी चीज़ आपको समझ में आ गया। कुछ लोग यहाँ पे कोड से रिलेटेड हमें कुछ कमेंट करके पूछ रहे थे, तो आप परेशान मत होइए, थोड़ा सा दो चार दिन वेट करिए, मैं पूरा पूरा जिप फाइल प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहाँ पे डाउनलोड कर सकते हो और यूज़ कर सकते हो। अदरवाइज मैं गिटहब पे प्रोवाइड कर दूंगा। अब इस वीडियो, ये वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है तो इस वीडियो को यहीं पर बंद करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग एक छोटा सा नंबर गेसिंग का गेम लाएंगे, बनाएंगे, देन देखेंगे, समझेंगे कि भैया कैसे काम होता है रैंडम नंबर्स के साथ। इसी तरह आप डाइस रोलर बना सकते हो, one dice roller, two dice at a time, and तमाम तरह के गेम्स को आप अपने हिसाब से डिज़ाइन कर सकते हो अगर आपको रैंडम नंबर के ऊपर ऑपरेशन परफॉर्म करना समझ में आ गया। कैलकुलेटर बना सकते हो मैथ ऑब्जेक्ट की हेल्प से, एन नंबर ऑफ चीज़ें कर सकते हो। तो चलते हैं, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय। और हाँ, अभी तक अगर वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया तो आप वीडियो को लाइक और शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए, क्योंकि मैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग videos लाता रहता हूँ। Bye bye.